दुमका में प्रदर्शन कर रहे इन आदिवासी छात्रों का कहना है कि पिछले दिनों साहिबगंज महिला थाना प्रभारी रूपा तिर्की की जिस परिस्थिति में मौत हुई है और जो परिस्थिति जन्य साक्ष्य हैं, उससे कई सवाल उठ रहे हैं। चूँकि इस मामले में सब कुछ साफ नजर नहीं आ रहा है, इसलिए राज्य सरकार इसकी सीबीआई जांच की तुरंत अनुशंसा करे।
जहाँ तक उनका तस्वीरें देख के ये पता चलता है कि कैसे अपने अतनंगी अवस्था में वो फांसी लगा सकती है। तो ये मेरी मांग है कि सीबीआई की जांच हो और सरकारें अपने चुप्पी तोड़ें।
आदिवासी छात्रों ने मामले की सीबीआई जांच की मांग को लेकर दुमका सहित पूरे संताल परगना में आंदोलन करने की बात कही है।
आज हमें सर हर आदमी को, हर जन जन को डर लगने लगा है कि एक दरोगा के साथ इस तरह की घटना घट सकती है तो हमें किस तरह की सुरक्षा हो सकती है। हम इसीलिए राज्य सरकार से और हमारे राज्य के मुखिया हेमंत सोरेन से मैं मांग करता हूं कि आप यथाशीघ्र उसमें सीबीआई जांच कराएं और दोषियों को जिस तरह से उनके परिवारों ने जिस तरह तीन आदमी को नाम ले रहा है, उनको तो मैं चाहूँगा उसको यथाशीघ्र अरेस्ट किया जाए।
आत्महत्या घोषित कर दी गई, लेकिन ऐसा लगता नहीं है। इसलिए हम झारखंड सरकार से और प्रशासन से ये मांग कर करते हैं कि अविलंब उसका सीबीआई जांच कराया जाए, अन्यथा हम लोग सभी छात्र आंदोलन के लिए बाधित हो जाएंगे।
उन लोगों को सही रूप से, निष्पक्ष रूप से जो दोषी हैं उसको सजा दिया जाए।
छात्रों का कहना है कि रूपा तिर्की के परिजन भी इसे साजिश हत्या का मामला बता रहे हैं, इसलिए जांच के बाद ही वास्तविक हालात का पता चल सकेगा। दुमका से आर के नीरज की रिपोर्ट।